वेलकम टू मैं चैनल तो बिग बॉस OTT के घर के अंदर सिवानी कुमारी ने दिया कैप्टन अर्मान को सबसे बड़ा जटका ची हाँ कैप्टन अर्मान समझ रहा है अपने आपको की वह कफ्तान बनने के बाद अप पूरे घर को चला लेगा लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा खेल खेल दिया है सिवानी ने क्या किया है सिवानी चलिए पूरे आपको विस्तार से बताते हैं कबर लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए ऐसी ही अपडेट्स के लिए तो दोस्त करें लेकिन याप सभी को बता देगी घर में खाना बनाने वाले लोग बहुत कम हैं और ऐसे में अब खेल गई है पूरे तरीके से सीवानी जी हाँ सुबह सुबह अरुन ने आज सीवानी को बोला कि सीवानी एक काम कर दो तू बातरूम की ड्यूटी रहने दे तू किचन का क नीच अ कर राट का काम कर ले और रात का खाना पूरा तेरी सिमयदारी सीवानी को पता था की अर्मान यहां पर सीवानी को कोई भी helping hand नहीं देगा और अकेले उससे काम करवाएंगा। और ऐसे में सीवानी ने खेल दिया है घेल में और बात्रूम की जूटी दी है ,गल हम वही करेंगे , ऐसा नहीं चलेगा कि आज तुम हमें कुछ भोल रहे हो और कल कुछ और बोलो हम अभी बात्रूम साफ करके आए हैं और अब तुम हमें कह रहे हो कि शाम का खाना भी बनाएंगे या नहीं हो सकता जिसके बाद कृतिका चुड़ गई और तीका कहने लगी कि रहने दो अर्मान जी या जान बूच कर ऐसे कर रही है क्योंकि आप कैप्टन होना सेना मकबूल की कैप्टन सी में तो बड़ी अर्मा आराम से कर रही थी कि रहने दो मैं ही बना लूँगी दोनों टाइम का खाना जिसके बाद लवकेश और विशाल ने कहा कि बहन एक काम करतू शाम का खाना बना दे शाम को सरफ चिल्ले बना दे और हम लोग मन से खा लेंगे क्योंकि यहा लोग खाना बनाते तो हैं पर कंजूसी से खाना परोस यह सुनकर सीवानी ने चाहा कर मान से कहा कि ठीक है मैं शाम का खाना आज का बना दूंगे लेकिन अब मैं एक दिन भी पास चुंकी ड्यूटी नहीं करूंगी जिसके बाद यहां पास सीवानी ने साम के लिए अपने भाईयों की पसंद की दाल भी गो दी जिससे सीवानी शाम को चिले बना सके लेकिन सीवानी सच में है बड़ी शयानी क्या रहा है कमेंट करके जरूर बताए और ऐसे ही अब चुटपटी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें